Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस video में हम बात करने जा रहे हैं Punjab Kings versus Royal Challengers Bangalore IPL match जो ही खेला जाएगा डीवाई स्टेडियम स्पोर्ट्स एकेडमी मुंबई में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से मेन प्लेयर ये मैच मिस करने वाले हैं, क्या रहा आरसीबी का प्रैक्टिस मैच का रिजल्ट, स्मॉल लीग की टीम क्या रहने वाली है, ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट कैप्टन चॉइस कौन होने वाली है, सब हम इसी video में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी video देखिएगा, मजा आने वाला है। सो बात करते हैं वेन्यू की। सो डीवाई पाटिल स्टेडियम में मैच होने वाला है मुंबई में। जहां पर ना मैचेस जो है वो काफी पहले के टाइम पे होते थे, मतलब 2008, 2010, 2010 का फाइनल यहां पर हुआ था। सो यहां पर बहुत पहले जो है आईपीएल के मैचेस होते थे। सो फिर उसके बाद जो है काफी टाइम बाद अब इस ग्राउंड पे वापसी हो रही है। सो यहां पर रेड सॉइल का विकेट रहता है और जो फास्ट बॉलर्स हैं उन्हें अच्छी बाउंस यहां पर मिल जाती है। और एवरेज जो फर्स्ट इनिंग स्कोर है वो बहुत ज्यादा नहीं है, 143 रन का ही है। और हाईएस्ट स्कोर जो है वो दिल्ली ने बनाया हुआ है 190, और लोएस्ट स्कोर जो है वो डेक्कन चार्जर ने बनाया था, 82 पे वो ऑल आउट हो गई थी। सो लेकिन ये जो रिकॉर्ड है काफी पहले के हैं, काफी रिसेंट टाइम्स में बहुत ज्यादा मैचेस यहाँ हुए ही नहीं है। सो आप आ, मुझे लगता है क्योंकि फ्रेश विकेट होगा और यहाँ पर काफी मैचेस इस सीजन होने वाले हैं, सो आपको जो पिच क्यूरेटर है वो एक अच्छा विकेट तैयार करके देगा, क्योंकि बार बार जो है आ, फिर विकेट को तैयार करने में आ, टूटता भी है जब लगातार मैचेस वहां पर होते हैं। सो मुझे लगता है कि एक से तो ज्यादा बनने चाहिए इस मैच में, 160 170 रन का स्कोर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के, और कोई Fantasy fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे video आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो मुंबई और दिल्ली के मैच की video ऑलरेडी आ चुकी है, सो वो भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। बात करते हैं पंजाब किंग्स की। सो यहाँ पर शिखर धवन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे मयंक अग्रवाल के साथ। यहाँ पर प्रभ सिमरन जो है वो वन डाउन आ सकते हैं। टीम चाहे तो उनकी जगह राजा पक्षा को भी खिला सकती है या फिर राजा पक्षा और प्रभ सिमरन दोनों को भी खिला सकती है। फिर लियाम लिविंगस्टोन है, शाहरुख खान है, ओडियन स्मिथ है, हरप्रीत बरार है, संदीप शर्मा, अर्शदीप सिंह, राहुल चहर। और यहाँ पर रबाडा का बता दूं, रबाडा जो है वो टीम के साथ ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन जो है अभी वो क्वारंटीन में होंगे। यहाँ पर जो क्वारंटीन का टाइम है वो तीन दिन का रहता है, सो बहत्तर घंटे। लेकिन यहां पर एक चीज और बता देता हूं कि जो रबाडा है वो बबल टू बबल ट्रांसफर अगर उन्हें मिल जाता है, क्योंकि वो ऑलरेडी इंटरनेशनल सीरीज से ही आ रहे हैं, सो अगर बबल टू बबल ट्रांसफर उन्हें मिल जाता है सो ये मैच खेल सकते हैं, अदरवाइज वो ये वाला मैच मिस करते हुए नजर आ जाएंगे और अगले मैच से आपको देखने को मिलेंगे। सो अगर रबाडा नहीं खेलते सो बेनी हावल को खिलाया जा सकता है जो कि एक ऑलराउंडर है, या टीम चाहे तो फिर राजा पक्षा को भी खिला सकती है। ठीक है, ये चीज का ध्यान रखना है। बात करते हैं रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की। सो यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल जो है वो अवेलेबल नहीं है, फैफ डुप्लेसिस ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, यहाँ पर विराट कोहली ओपन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अनुज रावत के चांसेस लग रहे हैं कि वो ओपन कर सकते हैं। प्रैक्टिस मैच में भी फैफ डुप्लेसिस और अनुज रावत ही साथ आए थे, तो यहाँ पर अनुज रावत के काफी चांस बन रहे हैं कि वो ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज विराट कोहली भी एक ऑप्शन है। फिर यहाँ पर महिपाल लोमरोर है, दिनेश कार्तिक है, शरफीन रदरफोर्ड है, वनिंदु हसरंगा है, डेविड विली है, हर्षल पटेल है, शाहबाज अहमद, मोहम्मद सिराज। शाहबाज अहमद एक ऐसा खिलाड़ी है जिसको ऑलरेडी टीम ने पहले भी वन डाउन पे ट्राई किया हुआ है, सो टीम चाहे तो उनको भी ट्राई कर सकती है एज अ फ्लोटर। ऑप्शंस की बात कर लें तो फिन एलन एक ऑप्शन है और सुयश प्रभुदेसाई एक ऑप्शन है जिन्होंने प्रैक्टिस मैच में तबाही मचाई है, एक परसेंट सिलेक्शन है, इनके बारे में भी बताऊंगा। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करें सो यहाँ पर हेड टू हेड में पंजाब ने जो है तेरह मैच जीते हैं और आरसीबी ने जो जीते हैं यहाँ पर सॉरी पंजाब ने पंद्रह मैच जीते हैं और आरसीबी ने जीते हैं तेरह मैच। मोस्ट रन्स की बात करें सो क्योंकि टीम्स में काफी ज्यादा बदलाव हो चुके हैं दोनों टीम में, सो बहुत ज्यादा डेटा नहीं है, तो यहाँ पर मोस्ट रन सो विराट कोहली डेफिनेटली होगा। सो यहाँ पर सेवन फोर्टी वन रन विराट कोहली के हैं और यहाँ पर अग्रवाल के जो है दो सौ तीन रन है। मोस्ट विकेट्स की बात करें तो यहाँ पर संदीप शर्मा के सोलह और हर्षल पटेल के छह। बात कर लेते हैं कुछ इंटरेस्टिंग मैचअप की। सो डेविड विली ने जो है शिखर धवन को चार बार आउट कर चुके हैं, सो ये एक अच्छा मैचअप है, स्टार्टिंग में बॉल करते हुए भी नजर आ सकते हैं, तो ये एक अच्छा मैचअप बन जाता है। और संदीप शर्मा का तो मुझे लगता है यार हर कोई जानता है, संदीप जो शर्मा है ये बड़ी मछली फंसाता है, विराट कोहली को सात बार आउट कर चुका है और डुप्लेसिस को भी ना इसने दो बार आउट किया है। और अगर स्टार्टिंग में स्विंग मिल गई ना तो यार संदीप शर्मा किसी भी प्लेयर को तंग कर सकता है। ये और इनके रिकॉर्ड यही है, कभी भी देखना कि बड़े प्लेयर्स को इन ये आउट कर जाते हैं। सो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। आरसीबी का एक प्रैक्टिस मैच हुआ था, वो हुआ था team Faf du Plessis versus team Harshal के बीच में। सो डुप्लेसिस की टीम ने दो सौ पंद्रह रन बनाए थे, जिसमें डुप्लेसिस ने खुद छिहत्तर रन बनाए थे चालीस बॉल में, अनुज रावत ने छियालीस रन बनाए थे पच्चीस बॉल पे और यहां पर रदरफोर्ड ने उनसठ रन बनाए थे इकतीस बॉल पे। काफी तगड़े शॉट लगा रहे थे अनुज रावत, काफी अच्छे शॉट्स लगाए हैं और यहाँ पर डुप्लेसिस भी काफी अच्छे टच में नजर आ रहे थे और एंड में आके रदरफोर्ड ने भी लंबे लंबे शॉट्स लगाए हैं। हर्षल पटेल ने तीन विकेट निकाले थे और करण शर्मा ने दो। फिर बात कर लेते हैं टीम हर्षल की, जिन्होंने तो दो सौ तेरह रन बनाए थे। सुयश प्रभु देसाई ने सतासी रन बनाए थे और सिर्फ छियालीस बॉलों में। अगर ये खेलते हुए नजर आ जाए ना भाई, ये काफी अच्छी गेम चेंजर पिक आपके लिए बन सकती है, क्योंकि सिलेक्शन है ही नहीं इनका, एक परसेंट सिलेक्शन है, ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी पिक बन जाएगी। यहाँ पर दिनेश कार्तिक हैं जिन्होंने उनचास रन फोर्टी नाइन रन बनाए थे सिर्फ इक्कीस बॉल में। सो अब एबी डिविलियर्स नहीं है, सो काइंड ऑफ वो वाला जो रोल है वो दिनेश कार्तिक के पास आएगा, सो टीम के लिए इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। डेविड विली ने भी पच्चीस रन का योगदान दिया था। आकाशदीप ने चार विकेट्स निकाले थे बट खेलने के चांसेस इनके कम है। हसरंगा ने एक और शाहबाज अहमद ने एक विकेट निकाला था।
बात कर लेते हैं पंजाब किंग्स की। सो काफ़ी अच्छा इनका जो है ओपनर्स हैं, यहाँ पर शिखर धवन है और मयंक अग्रवाल हैं। शिखर धवन चाहेंगे ये वाला आईपीएल जो है उनका काफ़ी अच्छा जाए ताकि वर्ल्ड टी ट्वेंटी में भी वो उनका नाम जो है कंसीडर किया जाए। सो शिखर धवन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आईपीएल रहने वाला है। इंपॉर्टेंट चॉइस है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है और कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाएगी, स्पेशली पहले बैटिंग करते हुए। चेजिंग में जो है विली ने चारों बार जो आउट किया है ना वो चेजिंग में किया हुआ है, सो इस चीज़ का ध्यान रखना है। मयंक अग्रवाल टीम के कैप्टन हैं और आपकी स्मॉल लीग के भी कैप्टन हो सकते हैं क्योंकि काफी अच्छे प्लेयर हैं और अच्छे रन बनाते हैं। सो एक इंपॉर्टेंट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन सकते हैं। यहाँ पर प्रभ सिमरन सिंह, प्रभ सिमरन है यहाँ पर, जो ये थोड़ा अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, प्लस ये विकेट कीपिंग आपको करके दे देंगे। आपके लिए एक डिसेंट पिक बन सकती है क्योंकि जो भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में वो श्योरिटी पिक वाले नहीं है, कोई किसी को लेगा कोई किसी को लेगा। प्रभ सिमरन का ये है कि वन डाउन बैटिंग करेंगे, प्लस अगर खेलते हैं प्लस विकेट कीपिंग कर सकते हैं, सो एक डिसेंट पिक आपके लिए बन सकती है। आ, ये अच्छे रन करते हैं डोमेस्टिक में और शॉट्स लगाते हैं, सो इस चीज का भी ध्यान रखना है। लियाम लिविंगस्टोन है, आ, बहुत तगड़े खिलाड़ी, मुझे काफी पसंद है, बैटिंग से बहुत लंबे छक्के लगाते हैं, ऑफ स्पिन कर लेते हैं, लेग स्पिन कर लेते हैं, अच्छे फील्डर हैं। प्रॉब्लम क्या है फिर? प्रॉब्लम ये है कि एशिया में अभी तक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है, आईपीएल में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही, आ, इस बार पीएसएल में भी जो खेले थे वहां पर भी कोई खास परफॉर्मेंस इनकी नहीं रही थी। लेकिन अगर वैसे नाम के हिसाब से देखा जाए तो बहुत तगड़े खिलाड़ी हैं, काफी लोग इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी करेंगे, आप भी कर सकते हैं, मुझे भी ये प्लेयर बहुत अच्छा है। लेकिन सिर्फ यही है कि आईपीएल में परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं है और रिसेंटली जो पीएसएल में भी खेले थे एशियन विकेट्स पे वहां पर भी उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं थी, लेकिन प्लेयर बहुत सॉलिड है। शाहरुख खान की बात करें तो शाहरुख खान जो है यार ये आपको फिनिशिंग का रोल करके अदा कर, कर सकते हैं, करेंगे और काफ़ी अच्छी रिसेंट फॉर्म इनकी रही है और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहे हैं ये किंग्स इलेवन पंजाब के लिए, मतलब पंजाब किंग्स के लिए ऑफकोर्स। सो आपके लिए एक डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। ओडियन स्मिथ की बात करें, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा पंजाब के लिए। ये ऐसा खिलाड़ी है जो आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकता है क्योंकि इसके ऊपर ज्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे, लेकिन जो लोग अगर आप क्रिकेट को फॉलो करते हैं सो ओडियन स्मिथ के बारे में बता दूं, ये बॉलिंग करते हैं गंदी सी, मतलब गंदी सी इन द सेंस कभी इधर कभी उधर, लाइन लेंथ इनकी नहीं है, लेकिन ये विकेट्स जब जब इन्हें यूज करते हैं ना, मतलब तो ये विकेट्स ले जाते हैं और आपको क्या चाहिए, विकेट्स। और इनकी बैटिंग बहुत सॉलिड है, लंबे छक्के लगाते हैं और ऐसा खिलाड़ी है जो हर बॉल पे छक्का लगाता है। मतलब अगर ये इनके ऊपर ध्यान दिया जाए और थोड़ा टाइम ने भी साथ दिया तो ये अगले आंद्रे रसल, बड़ी बात बोल रहा हूं, उस टाइप का खिलाड़ी भी बन सकता है। शॉट्स बहुत तगड़े लगाते हैं, ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बन जाएगी। हरप्रीत बरार की बात करें सो लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे देंगे, प्लस ये आपके लिए एक अच्छा स्पिनर है। लास्ट ईयर अगर आपको याद हो सो यहाँ पर आरसीबी के अगेंस्ट काफी अच्छी इन्होंने परफॉर्मेंस भी दी थी। सो एक डिफरेंशियल खिलाड़ी आपके लिए बन सकते हैं। संदीप शर्मा की बात करें, सिलेक्शन काफी कम है, लेकिन अगेन आप देख सकते हो मैचअप जो है वो काफी अच्छा रहा है इनका। यहाँ पर डुप्लेसिस को भी तंग कर सकते हैं, प्लस यहाँ पर विराट कोहली का विकेट सात बार ले चुके हैं, सो इस चीज का भी ध्यान रखना है। अर्शदीप सिंह इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ बॉलिंग संभालेंगे, death bowling proper death bowler है और यहां पर विकेट्स निकाल सकते हैं। सो आपकी टीम में होने चाहिए आइडियली, अगर स्पेशली अगर पंजाब पहले बॉलिंग करती है। राहुल चाहर है, so Rahul Chahar one of the best spinner मुझे लगते हैं, लेग स्पिनर मुझे काफी अच्छे लगता है यार, ये स्पिनर स्पिन है इनके पास और ये किसी भी मैच में तीन चार विकेट भी निकाल सकते हैं। लेकिन सामने की टीम में ना यहाँ पर जो है लेफ्टी बैट्समैन है, अगर आप देखो यहाँ पर अनुज रावत है, यहाँ पर लोमरोर भी है, रदरफोर्ड भी है। ये एक दिक्कत है कि सामने लेफ्टी बैट्समैन काफी ज्यादा हैं, सो कितने इफेक्टिव हो गए वो देखना है। लेकिन राहुल चाहर जो है काफी अच्छे प्लेयर हैं, आपके लिए एक अच्छी ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकते हैं। यहाँ पर रबाडा है, अगर खेलते हैं सो ऑफकोर्स आपकी टीम में होने चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। लेकिन अगर रबाडा अवेलेबल नहीं होते क्योंकि क्वारंटीन में है अभी, सो अगर बबल टू बबल ट्रांसफर मिलता है सिर्फ तभी खेलेंगे। तो यहाँ पर अदरवाइज बेनी हावल खेल सकते हैं जो आपको थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग आपको करके दे देंगे। इवन राजा पक्षा को खिलाया जा सकता है, और राजा पक्षा की बता दूं रिसेंट फॉर्म अच्छी रही है, वन टू वन और सेकंड डाउन तक खेलने को देखने को मिल सकते हैं। अगर वन डाउन खेलते हैं और विकेट कीपिंग कर रहे हैं, सपोज करो टीम जो है प्रभ सिमरन की जगह जो है यहाँ पर राजा पक्षा को खिला ले, ठीक है, सो उस केस में, और फिर इंडिया का यहाँ पे ईशान पोरेल खेल सकता है जो कि काफी अच्छा फास्ट बॉलर है, ठीक है। सो यहाँ पर अगर वन डाउन बैटिंग करते हैं प्लस विकेट कीपिंग कर रहे हैं, सो एक इंपॉर्टेंट चॉइस बन जाएगी जो आपको small league one sided win भी करवा सकता है। डेथ बॉलिंग की बात करें सो अर्शदीप है, अगर अर्शदीप नहीं होते सो कभी सॉरी अर्शदीप तो है ही, रबाडा अगर नहीं खेलते सो ओडियन स्मिथ को जो है एंड के ओवर्स कराए जा सकते हैं, ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें सो ओपनर्स दोनों इंपॉर्टेंट है, धवन और अग्रवाल। यहाँ पर लिविंगस्टोन है, अर्शदीप सिंह, रबाडा और राहुल चाहर जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात कर लेते हैं रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की, सो फैफ डुप्लेसिस ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। यहाँ पर काफी अच्छी और सेफ चॉइस बन जाएंगे स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। अगर देखा जाए तो बॉलिंग अटैक अगर रबाडा नहीं खेलते हैं सो इनको जो खतरा है ना स्टार्टिंग में, वो अगर खतरा है सो वो है संदीप शर्मा। अगर उसके स्टार्टिंग के दो ओवर अच्छे से खेल गए सो फैफ डुप्लेसिस कल के मैच में एक अच्छी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहेंगे। अनुज रावत की बात करें, मैं इसको पर्सनली जानता हूं और बहुत खुश हूं मैं इसके लिए यार कि इतना अच्छी तीन करोड़ की प्लस की बोली लग गई है। सो वेरी एक्साइटेड, चाहता हूं कि अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस दे और ये छक्के बहुत लंबे लगा लेता है, लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं करेगा और कुछ मैचेस में जो है विकेट थ्रो भी कर सकता है, ये चीज़ है। लेकिन प्लेयर में क्वालिटी मतलब इनमें टैलेंट काफ़ी है और शॉट्स हैं इनके पास। प्रैक्टिस मैच में भी अगर आप आ, देखो यूट्यूब पे अवेलेबल है, अगर आप वो देखते हो सो काफ़ी अच्छे शॉट्स इन्होंने लगाए थे। सो एक आपके लिए अच्छा differential player wicket keeping section में बन सकता है।
विराट कोहली हैं, विराट कोहली, अगर विराट कोहली देखा जाए तो यार कैप्टन होने चाहिए किसी भी टीम के, लेकिन रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं रहा है और क्रेडिट का इशू आएगा इस मैच में। ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टनशिप चॉइस रहेगी आपके लिए, क्योंकि काफ़ी लोग जो है इनको ड्रॉप करके चलेंगे, सो उसके इसमें आपके लिए एक अच्छी चॉइस बन जाती है। और अगर लेकिन टीम अगर पहले बैटिंग कर रही है ना, सो विराट कोहली एक अच्छी पिक बन सकते हैं, स्पेशली यहाँ पर पंजाब का बॉलिंग अटैक अगर रबाडा नहीं होते ना, थोड़ा वीक नजर आ रहा है, सो यहाँ पर रन कर सकते हैं विराट कोहली, एक अच्छी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। महिपाल लोमरोड की बात करें, छोटा गेल इनको कहा जाता है और ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, मतलब ये आपके लिए छुपा रुस्तम प्लेयर निकल सकता है, आपको बैटिंग से भी अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकता है। लास्ट ईयर भी आईपीएल में कुछ इनिंग्स इन्होंने काफी अच्छी खेली थी और जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर सकते हैं, और अगर सेकंड डाउन खेलते हैं तो आपके लिए काफी अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर साबित हो सकते हैं स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में। दिनेश कार्तिक की बात करें, दिनेश कार्तिक मुझे लगता है केकेआर से ज्यादा ना यहाँ पे ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, क्योंकि ये फिनिशिंग का रोल, फिनिशर का रोल अदा करेंगे। वहां पर रसल थे सो और मॉर्गन भी थे, लेकिन यहाँ पर जो है ना पूरी जिम्मेदारी जो रहेगी फिनिशिंग की काफी हद तक दिनेश कार्तिक के पास रहेगी और विकेट कीपिंग भी करेंगे, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं आरसीबी के लिए। सो ये सीजन दिनेश कार्तिक के लिए अच्छा जा सकता है। रदरफोर्ड की बात करें, छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं, हर बॉल पे ट्राई करते हैं और अच्छा खिलाड़ी भी है। ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी चॉइस बन जाएगी। अगर आपको लगता है पंजाब वन साइडेड विन कर रही है, मतलब कि ये मैच, और स्टार्टिंग में विकेट्स गिरेंगे, सो रदरफोर्ड को आरसीबी की टीम में जरूर ले लेना और उस टीम में आप चाहो तो वाइस कैप्टन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, मेगा ग्रैंड लीग में, मिनी ग्रैंड लीग में नहीं। और लेकिन प्लेयर ठीक है, एंड में आके रन कर सकता है। वनिंदु हसरंगा की बात करें, सो अगर इनकी इंटरनेशनल परफॉर्मेंस देखी जाए सो लाजवाब, आंख बंद करके कैप्टन बनाने वाली चॉइस है, ठीक है। लेकिन इनका लास्ट ईयर आईपीएल जो है वो बहुत अच्छा नहीं रहा था। आईपीएल देखो एक अलग फॉर्मेट हो जाता है, बहुत प्रेशर रहता है, आपको काफी चीजें देखनी पड़ती है। सो हसरंगा कैसा परफॉर्म करते हैं देखने वाली बात होगी। लेकिन लास्ट ईयर यहां पर चहल भी थे और चहल जो है टीम के मेन स्पिनर थे, लेकिन अब जो है ना वो मेन स्पिनर बन जाते हैं हसरंगा। सो ये चीज इनके फेवर में जाएगी और आप देखना स्टार्टिंग के मैचेस का नहीं, लेकिन जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे प्रोग्रेस करेगा हसरंगा काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस बन सकती है। इवन स्मॉल लीग में भी आप कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि लोअर ऑर्डर में आपको रन भी बनाकर दे सकते हैं। शाहबाज अहमद की बात करें, सो यहां पर शाहबाज अहमद जो है इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। तो टॉस के टाइम पे पता चलेगा कि क्या इनका डाउन हो सकता है, क्योंकि विराट कोहली यूजुअली बता देते हैं कि वन डाउन वो किसको खिला रहे हैं, लास्ट टाइम भी उन्होंने बता दिया था। सो शहबाज अहमद अगर वन डाउन खेल रहे हैं ना तो इंपॉर्टेंट बन जाएंगे, लेकिन अगर नहीं खेल रहे और सामने क्योंकि लेफ्टी बैट्समैन है सो फिर जो है ग्रैंड लीग में ट्राई आप इन्हें कर सकते हैं। डेविड विले का मैचअप मैंने आपको बता ही दिया है। डेविड विले जो है शिखर धवन को तंग कर सकते हैं। सो एक अच्छी पिक इस टीम से बन सकती है। हर्षल पटेल आपकी टीम में होने ही चाहिए, स्पेशली अगर आरसीबी की पहले बॉलिंग आ रही है उस केस में एंड में डेथ में विकेट्स निकाल सकते हैं। मोहम्मद सिराज की बात करें, मोहम्मद सिराज एक ऐसा खिलाड़ी है, अगर आप इसको लगातार कैप्टन वाइस कैप्टन करते हो ग्रैंड लीग में ना, ये आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकता है, क्योंकि लगातार टीम इन पे भरोसा दिखा रही है और ये काफी रिसेंट टाइम से बॉलिंग अच्छी कर रहे हैं। और अगर यहाँ पर जैसा विकेट है अगर वैसा ही बिहेव कर जाता है तो स्टार्टिंग में जो है ना मोहम्मद सिराज तंग कर सकता है, काफी अच्छी स्विंग के साथ विकेट निकाल सकता है स्टार्टिंग ओवर में। सो ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर हर्षल पटेल हैं और मोहम्मद सिराज हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, फैफ डुप्लेसिस हैं यहाँ पर, विराट कोहली, हसरंगा, हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। Small league captain vice captain पूरी भरमार है, पूरी लिस्ट है। काफी इस मैच में आप देखोगे हर किसी के अलग अलग कॉम्बिनेशन बन के आएंगे, क्योंकि यहाँ पर डुप्लेसिस हैं, धवन हैं, मयंक अग्रवाल हैं, विराट कोहली हैं, ये चार प्लेयर काफी लोगों के होंगे। फिर जो कुछ लोग हैं जो ऑलराउंडर बनाना चाहेंगे वो लिविंगस्टोन और यहाँ पर हसरंगा के साथ भी जाने वाले हैं, लेकिन जो टॉप थ्री रहेंगे वो यहाँ पर डुप्लेसिस, धवन, काफी ये कॉम्बिनेशन काफी होगा और जो है अग्रवाल भी काफी लोग कर सकते हैं। ग्रैंड लीग की बात करें सो विराट कोहली, क्योंकि काफी लोग ड्रॉप करने वाले हैं, अजीब लगता है कि ग्रैंड लीग में आप कैप्टन बनाओ विराट कोहली को, आ, बोलना भी बड़ा अजीब लगता है। सो विराट कोहली जो है कहाँ, वरना सबके ही कैप्टन हुआ करते हैं, सत्तर सत्तर परसेंट लोगों के captain Virat Kohli. So grand league में आप विराट कोहली को कैप्टन कर सकते हैं। ओडियन स्मिथ आपके लिए काफी अच्छी चॉइस बन सकते हैं और इन्हें वाइस कैप्टन आप करोगे ना तो बेटर है, क्योंकि ये आपको परफॉर्मेंस दे सकते हैं और उस केस में आप कैप्टन किसी और को ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद सिराज हैं जो कैप्टन की अच्छी चॉइस बन सकते हैं। Anuj Rawat mega grand leagues में अगर ओपन करते हैं so captain vice captain try कर सकते हो। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। तो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ पर जॉनी बेयरस्टो जिनका सबसे ज़्यादा सिलेक्शन है वो अवेलेबल नहीं है। सो यहाँ पर उसके बाद हैं दिनेश कार्तिक, अनुज रावत और प्रभ सिम प्रभ सिमरन सिंह। यहाँ पर अनुज का और प्रभ सिमरन का सिलेक्शन बिल्कुल नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इनका भी बढ़ जाएगा, स्पेशली जब लोग देखेंगे, अगर अनुज रावत का स्पेशली बढ़ सकता है जब लोग देखेंगे कि ये ओपन कर रहे हैं, लेकिन अनुज रावत विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, विकेट कीपिंग करेंगे दिनेश कार्तिक। तो ये भी देखकर चलना है। सो मैंने अभी के लिए यहाँ पर दिनेश कार्तिक को रखा है। अनुज रावत एक अच्छी पिक है, ये अपने दिन पे अच्छी पिटाई कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है। और यहाँ पर प्रभ सिमरन है जो वन डाउन बैटिंग करेंगे और डिसेंट प्लेयर है यहाँ, लेकिन मैंने अभी के लिए यहाँ पर दिनेश कार्तिक के साथ गया हूँ। बैटिंग सेक्शन में यहाँ बात करें तो चार प्लेयर जो इंपॉर्टेंट हैं वो हैं डुप्लेसिस हैं, मयंक अग्रवाल हैं, शिखर धवन है और विराट कोहली, चारों ही अपनी टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है। यहाँ पर शाहरुख खान है जो फिनिशिंग का रोल अदा करेंगे। लोमरोर जो है वो एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं, स्पेशली अगर सेकंड डाउन बैटिंग करते हैं। ये अच्छी लास्ट ईयर भी इन्होंने काफ़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी और ज़रूरत आने पर ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, सो इंपॉर्टेंट रहेंगे। राजा पक्षा है, खेलते हैं, सो और स्पेशली अगर वन डाउन खेल रहे हैं सो आप इन्हें बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, क्रेडिट भी सेव कर जाएंगे और अच्छा खिलाड़ी है। यहाँ पर रदरफोर्ड हैं जो लोअर ऑर्डर में आके हिटिंग करके आपको दे देंगे। फिलेनन खेलते हैं, सो अगर ओपन करते हैं सो एक अच्छी चॉइस रहेगी यहाँ पर। लेकिन अभी के लिए हम ना ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं क्योंकि क्रेडिट का इशू आने वाला है बैटिंग सेक्शन में, सो पहले ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। सो यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में जो दो खिलाड़ी मैं लेकर जा रहा हूँ वो है लिविंगस्टोन और हसरंगा। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, देखते हैं दोनों इस सीजन इनका कैसा रहता है। सो दोनों में के साथ मैं जा रहा हूँ। यहाँ पर मैक्सवेल है जो अवेलेबल नहीं है, बेनी होवल है जो खेल सकते हैं, शाहबाज अहमद है जो एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं, इवन बेनी होवल भी आपके लिए एक अच्छा क्रेडिट सेवर बन जाएगा। ऋषि धवन है, आ, ये काफ़ी एक्सपीरियंस हिमाचल के प्लेयर हैं, ऑलराउंडर बहुत अच्छे हैं, अगर खेलते हैं तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इनकी हमेशा डोमेस्टिक सीजन में रहती है। यहाँ पर एक छुपा हुआ खिलाड़ी प्रभु देसाई, एक परसेंट सिलेक्शन है, खेलता हुआ नजर आ जाए सो ये डोमेस्टिक में गोवा के लिए खेल रहा है और काफ़ी अच्छी इनकी बैटिंग है और बॉलिंग भी कर लेते हैं, फास्ट बॉलिंग कर लेते हैं, ठीक है। सो आपको स्लो मीडियम जो है वो कर लेंगे, प्लस आपको ये टॉप ऑर्डर में अगर खेलते हुए दिख जाए ना, आपके लिए गेम चेंजर पिक बन जाएगी। और ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई कर लेना, सतासी रन बना के आ रहे हैं प्रैक्टिस मैच में भी, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं। सो दो प्लेयर जो होने चाहिए, हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज। यहाँ पर अर्शदीप भी इंपॉर्टेंट है, सो तीनों रहेंगे। रबाडा खेलते हैं, सो ऑब्वियस चॉइस बन जाएगी, लेकिन अभी डाउट है सो इन्हें अभी नहीं ले रहे हैं। यहाँ पर मैं ओडियन स्मिथ के साथ जा रहा हूँ क्योंकि मुझे ऑलराउंडर का काम करके दे देंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे सकते हैं, सो ओडियन स्मिथ हैं। अब यहाँ पर एक बॉलर हम और ले सकते हैं, उस केस में हम यहाँ पर चहर एक अच्छे ऑप्शन है। संदीप शर्मा जिनका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है और स्टार्टिंग में स्विंग मिलती है तो किसी भी बैट्समैन को तंग कर सकते हैं। डेविड विली हैं जो काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पर हरप्रीत बरार, छुपा रुस्तम जो लास्ट ईयर आरसीबी के अगेंस्ट अच्छा करके गया था, सो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। सो हरप्रीत बरार एक ऑप्शन है। और यहाँ पर ईशान पोरेल अगर खेलते हैं, काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, इनको भी ट्राई किया जा सकता है, लेकिन मैंने अभी के लिए यहाँ पर डेविड विली को मैंने ले लिया है। अब बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में। सो यहाँ पर हम जो है अगर इवन अगर हम डेविड विली को ड्रॉप करते हैं सो हम यहाँ पर चारों प्लेयर नहीं ले पाएंगे। सो ये चीज़ था, इसी वजह से मैंने पहले बॉलिंग सेक्शन में आ गया था। सो यहाँ पर हमें अब तीन प्लेयर लेने हैं। आप यहाँ पर तीन चार में से तीन प्लेयर आप लेके चल सकते हो। डिफरेंशियल में आप लोमरोर या राजापक्षा को भी कंसीडर कर सकते हो, लेकिन तीन प्लेयर ले रहे हैं। सो पहली पिक जो है मैं अपनी टीम में डुप्लेसिस को लेकर जा रहा हूं। अब यहाँ पर जो है मयंक अग्रवाल हैं, यहाँ पर आप चाहो तो मयंक को ड्रॉप करके आप यहाँ पर तब भी आपको धवन और कोहली में से एक को ड्रॉप करना होगा। सो यहाँ पर मयंक अग्रवाल चॉइस बन जाती है। अब जो तीसरी पिक है ये काफ़ी हद तक गेम डिसाइड कर सकती है, क्योंकि दोनों ऐसे खिलाड़ी हैं जो काफ़ी अच्छे आपको पॉइंट्स दे सकते हैं, ठीक है, और आप बड़ी इनिंग भी खेल सकते हैं। सो यहाँ पर धवन और या फिर विराट कोहली, ये कंप्लीटली आपकी चॉइस है। मैं क्या करूंगा, जो भी टीम की पहले बैटिंग आएगी उस टीम का प्लेयर मैं ये लेकर जाऊंगा, ठीक है। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर धवन को लिया है, विराट कोहली को भी हम ले सकते हैं, या फिर अगर चाहो तो डुप्लेसिस को ड्रॉप करके आप विराट कोहली को भी ले सकते हो। ये कंप्लीट डिसीजन आपका रहेगा, क्विक राइट का यहाँ पर इशू है। तो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम, इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो यहाँ पर मैंने कैप्टन जो है वो बनाया है फैफ डुप्लेसिस को, वाइस कैप्टन जो है मैंने यहाँ पर विराट कोहली एक ऑप्शन है, शिखर धवन है, लिविंगस्टोन है, हसरंगा है, हर्षल पटेल है, काफ़ी ऑप्शंस हैं, काफ़ी अलग अलग इस, इस मैच में जो है आप देखोगे कॉम्बिनेशन कैप्टन वाइस कैप्टन के, लेकिन मैंने यहाँ पर मयंक अग्रवाल के साथ गया हूँ, दोनों कैप्टन को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जुड़ना ना भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ग्रैंड लीग के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, अगर आपका सपोर्ट रहा और आपको चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। सो वो वीडियो मैं अलग से ग्रैंड लीग की बना दूंगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you guys.